हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का आपकी अपने योट्योग चैनल पर तो कैसे हैं आप सब आयोप आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी काफी बहतर चल रही होगी दोस्तो आज किस क्लास में हमारा टॉपिक होगा रूसो की निसे धात्मक सिक्षा की आगे देखीगा प्रश्ण मिलेगा कि रूसो के मुखे सचिक विचार को बताईए अथवा इस्त्री सिक्षा के विशे में रूसो की धारड़ा को बताईए तो इस तरीके से प्रश्ण आपको देखने को मिलेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं जानेंगे बहुत ही डिटे और पुरुस को एक जैसा नहीं माना था यह चाहते थे कि इस्त्रियों को सिक्षा देना इतना जरूरी नहीं है इस्त्रियों का इन्होंने स्वतंत्र इन्होंने इस्त्रियों को नहीं बताया उनका व्यक्तित जो है वो स्वतंत्र नहीं है इनके अनुसार आगे देखेगा लिखा है कि वह इस्त्रियों को पुरस का पूरक मानते थे और उसका कोई सुतंत्र व्यक्तित तो नहीं मानते थे इस लिए इस्त्रियों की सिक्षा के विषय में इनके विचारों की कटू आलोचना की गई है किन्तु रूसे की विचारू की अलोशना करने से पहले हम उनका इस पस्टी करड जो है वो देख लेते हैं तो इस्त्रियों की सिक्षा को रूसो ने सोफी की सिक्षा के रूप में दिखाया है सोफी का ये कुदाहरड लिया है और इसी के रूप में इन्होंने सिक्षा को दिखाया है इस्ट्यू के बारे में अब ये सोफी कौन है तो सोफी जो है वो एमेल की भावी पत्नी है और रूसो उसे उन सब बातों की सिक्षा देना चाहते हैं किसे सोफी को जिससे वह एमेल के लिए अधिक से अधिक उपयोगी हो सके और उसे सुख पहुचा सके तो उनका मतलब क्या था कि जो इस्त्री होती है वह पुरुस का पूरक होती है मतलब सिर्फ पुरुस को सुख पहुचाए और पुरुस का जो भी काम है वो सारे काम करे सारीरिक दुरिस्टी से वहा उसे हस्ट पुष्ट और सुन्दर बनाना चाहता है क्योंकि ना केवल इससे वह अपने पती को सुख दे सकेगी बल्कि स्वस्थ और पुष्ट संतान भी उत्पन्न कर सकेगी इसलिए वह सोफी को क्या करना चाहते थे? हस्ट पुष्ट और सुन्दर बनाना चाहते थे सोफी को घर के काम में निपड होने की चेस्टा करने चाहिए इसलिए उसे काढ़ने, बुनने, सीने, पिरोने और ग्रहस्ती के अन्ने काम करने की सिप्षाद दी जाने चाहिए तो इनका मतलब यह था कि जो औरते होती हैं उनको घर का काम बहुत अच्छे से सीखना चाहिए हर एक कामों में घर के निपड होना चाहिए उसे नाचना गाना, सोफी को नाचना गाना तथा ललित कलाएं भी सिखाई जाने चाहिए किन्तु रूसो इस्त्रियों को दर्सन कला और विज्ञान की सिक्षा नहीं देना चाहते थे सिर्फ जो घरेलू सिक्षाएं होती हैं वही देना चाहते थे इस्त्रियों को लेकिन विज्ञान की सिक्षा या दर्सन की सिक्षा नहीं देना चाहते थे क्योंकि उनका कहना था कि इनकी उन्हें कोई भी आवशक्ता नहीं होती है तो ये इन्होंने निसेधातमक शिक्षा दे दी इस्त्रियों के बारे में आगे देखीगा रूसो इस्त्रियों की नैतिक और धार्मिक शिक्षा पर विसेश बल देना चाहते हैं किन्तु यहां पर उनका लक्ष केवल उन्हें माता और पत्नी के रूप में ही सिक्षित करना है उनके सब्दों में कहा गया कि प्रतेक कर्या को अपनी मा का और प्रतेक पत्नी को अपनी पती की आग्या का पालन करना चाहिए नयतिक द्रश्टी से इस्त्रियों में सहनसिलता और आग्या पालन की गुड होने चाहिए जब तक पढ़ने लिखने में उनकी स्वयम कोई रूची ना हो मतलब अगर बालिकाओं का मन ना लगे किसी औरतों का पढ़ने में मन ना लगे तब तक उन्हें पढ़ाना व्यर्थ है तो ऐसा तो भाई लड़कों के साथ भी होना चाहिए अगर उनका मन नहीं लग रहा है तो उन्हें जबरजस्ती पढ़ा करके भी आप क्या करोगे तो लेकिन अन्हों ने सिर्फ इस्त्रियों के बारे में ऐसा बोला रूसों का विचार था कि इस्त्रियों में स्वाभाविक रूप से पढ़ने लिखने की और रुची उनकी नहीं होती है वो लड़कियों को कठोर बंधन में रखना चाहते थे जबकि दूसरी ओर लड़कों को पूड स्वतंत्रता देना चाहते थे इस सब में उनका उद्रेस यही था कि इस्त्रियां स्वयम साध्य नहीं है बलकि पूरुस की उन्नती का एक साधन मात्र है उनका कहना था कि प्रतेक पतनी अपने पती के मनोविज्ञान का धन करना चाहिए कि हमारे पती को क्या पसंद है पती के लिए क्या करना चाहिए जो पती के मन का हो मतलब पती के मन विज्ञान का धन करना चाहिए और उसी प्रकार से उसे चलना चाहिए जिससे वह उसके लिए अधिक से अधिक उप्योगी और सहायक हो सके और उसे पती के आग्याओं का पालन करना चाहिए और वे ही काम उसे करने चाहिए जो उसके पती को अच्छे लगें उसे या पता होना चाहिए कि किस समय क्या करना है उसका पती क्या सोच रहा है क्या कहना चाह रहा है इस प्रकार रोसों ने इस्त्रियों के मनविग्यान समाजिक सिती और सिक्षा के विसे में जो अपने ये विचार दिये हैं जो सारे विचार अभी तक आप देख रहे थे ये सारे विचार दिये हैं ये सारे आधने की चेतना के नितांत विरुद्ध माने जाते हैं कदाचित इनके बच्पन के कटू अनभो थे इन्होंने जो भी अपने बच्पन में अनभो किये थे इस् इस्त्री सिक्षा संबंधी विचारों को अतियंत अपूड और आव्यवहारिक भी कहा है इस्त्रियों के प्रति उनका द्रश्टिकोड अतियंत रोड़िवादी था संकुचित था और आस्वाभाविक था उन्होंने कभी भी उनके मनविज्यानिक को द्रश्टी में रखकर विचार नहीं किया इस्त्रियों के उन्होंने अपनी पुस्तक में एमिल के नाम से ही एस्पस्ट कर दिया कि उनका विसेश ध्यान बालक की सक्षा की और ही जाता है तो एमिल के बारे में जो कहा था इन्होंने एमिल की पतनी के बारे में तो उससे हमें पता चल जाता है कि का विचार जो है वो इस्तियों के प्रती कैसा है ये बालिकाओं की सिक्षा के बारे में क्या सोचते हैं कि उन्हें किस प्रकार की सिक्षा दी जानी चाहिए और बालक को स्वतंत्र रखना चाहिए तो ये सारे इनके विचार थे और बालिकाओं की सिक्षा को तो उन्हें केव वनिवोडान उनुमाँन के अधार पर खाना पूर्टि करने का उल्लेख किया था तो यह उनके विचार थे कि रूप में बिल्कुल ही बिरुध थे इस इसने के लिए इसैरी ने हैं इसलिए इनके सिक्षा को निसे धात्मक सिक्षा कहा गया तो यह सारी चीज़े थी जो रूसों के बारे में कहा जाता है और इनकी आलोशना भी की जाती है तो यह सारी चीज़े आपको याद रखना है यही है रूसों की निसे धात्मक सिक्षा तो दोस्तों अगर आपको यह अच्छा लगा होगा जो बहुत ही छोटा सा था लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट था तो फिर मलते हैं अगली किलास में कुछ नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए आप से पढ़ाई करते रहीगा और धन्यवाद